नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आचार्य chanakya एक महान ज्ञानी के साथ साथ एक अच्छे नीतिकार भी थे। उन्होंने अपनी नीतियों में मनुष्य जीवन को सुखकर बनाने के लिए बहुत सी महत्वपूर्ण बातें बताई हैं। आज हम आपको आचार्य chanakya जी ने बताए हुए ऐसे पांच व्यक्तियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें बिल्कुल भी विवाह नहीं करना चाहिए। आइए जानते हैं कौन से वो पांच व्यक्ति। दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप और भी जानकारी वाले वीडियो देख सके। पहला व्यक्ति है बीमार। chanakya के अनुसार जो व्यक्ति किसी भयंकर बीमारी से ग्रासित है उसे कतई विवाह नहीं करना चाहिए। अगर किसी स्त्री या पुरुष को संसर्ग से फैलने वाली बीमारी है तो जब तक बीमारी ठीक नहीं होती उसे विवाह नहीं करना चाहिए, नहीं तो वो खुद तो कष्ट झेल रहा होता है, साथ ही अपनी पत्नी को भी कष्ट में डाल सकता है। साथ ही अगर किसी व्यक्ति को कोई जानलेवा बीमारी है तो उसे विवाह नहीं करना चाहिए। ऐसा करके वो अपने जीवन साथी का जीवन बर्बाद कर देता है। इसलिए स्वयं के स्वार्थ के लिए किसी मासूम और निर्दोष व्यक्ति का जीवन बर्बाद ना करे। दूसरा है क्रोधी। chanakya के अनुसार बात बात पर क्रोध करने वाले व्यक्ति को भी विवाह नहीं करना चाहिए, नहीं तो शादी के बाद वह कभी सुखी नहीं रह सकता। क्रोधी स्त्रियां परिवार को बर्बाद कर देती है और क्रोधी पुरुष अपने पत्नी के जीवन को नर्क बना देता है। छोटी छोटी बात पर गुस्सा करने लगता है। खाने में नमक थोड़ा कम गिरा तो भी ऐसा व्यक्ति मारपीट पर उतर जाता है। इससे ऐसे पति पत्नी जीवन में कभी सुखी नहीं रह सकते। अतः क्रोधी लोगों को शादी नहीं करनी चाहिए। पहले अपने क्रोध पर नियंत्रण पाने की कोशिश करें और उसके बाद ही शादी करने का विचार करें। तीसरा है वयोवृद्ध। chanakya के अनुसार वृद्ध से तरुणी विषम। एक वृद्ध पुरुष के लिए तरुण स्त्री विष के समान होती है, अतः उसे अपने से ज्यादा कम आयु की स्त्री से विवाह नहीं करना चाहिए, नहीं तो इसके भयंकर परिणाम उसे भुगतने पड़ सकते हैं। वो उस तरुणी को संतुष्ट नहीं कर पाता, जिस कारण वो तरुणी अन्य व्यक्ति में रुचि निर्माण कर सकती है। इससे उसे बदनामी का सामना भी करना पड़ सकता है। साथ ही अगर कोई वृद्ध व्यक्ति पुनः विवाह करता है तो समाज में उसे कलंक की नजर से देखा जाता है। चौथा है बेरोजगार। जिस व्यक्ति में स्वबल पर कमाने की शक्ति नहीं होती उसे भी शादी नहीं करनी चाहिए। ऐसा व्यक्ति जल्दबाजी में शादी कर लेता है, लेकिन भविष्य में इसे धन के अभाव की वजह से बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। संतान होने के बाद तो ये बहुत ज़्यादा परेशान हो सकता है, इसलिए जब तक रोजगार उपलब्ध ना हो तब तक विवाह नहीं करना चाहिए। पांचवी बात है स्त्री का सम्मान। जो व्यक्ति घर की स्त्रियों का जैसे माता या अपनी बहन का सम्मान नहीं करता उसे कतई विवाह नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति अपनी माँ और बहन का सम्मान नहीं कर सकता वो अपनी पत्नी का भला कैसे सम्मान कर सकता है। अगर पत्नी दुष्ट स्वभाव की हो तो ऐसे पुरुष अपनी माता को बहुत सारे कष्ट दे सकता है। तो दोस्तों, ये थे वो पांच लोग जिन्हें विवाह नहीं करना चाहिए। आपके अनुसार ऐसे और कौन लोग हैं जिन्हें विवाह नहीं करना चाहिए, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और भी जानकारी वाले वीडियो देख सके। धन्यवाद।